हेलो फ्रेंड्स मैं हूं नगमा ONPASSIVE की प्राउड फाउंडर और स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने चैनल ONPASSIVE दुनिया में। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आज हम इमेजिनेशन पर बात नहीं करेंगे, बल्कि फैक्चुअल चीज़ों पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड तक ज़रूर देखें, मिस ना करें। तो अगर हम बात करें हमारे ONPASSIVE की, तो हम सभी को पता है कि जो हमारा ONPASSIVE है वो एक लाइफ चेंजर कंसेप्ट की तरह सामने आ रहा है, जहाँ पर हम अपने साथ साथ अपने आसपास के लोगों की भी लाइफ को चेंज करने वाले हैं। और इन सारे चेंजेस के बाद जो है दुनिया में और ओवरऑल चेंजेस भी सामने नज़र आने लगेंगे। तो अगर हम फैक्ट्स की बात करें, लाइक अगर कोई भी कंपनी स्टार्ट होती है, कोई भी स्टार्टअप होता है, तो जो सक्सेस होता है वो एक लॉन्ग हार्ड रोड है। ज़्यादातर हम खुद को एक एक्सेप्शन मानकर चलते हैं, बट कभी-कभी हम लोगों को फैक्ट्स की तरफ भी नज़र डालनी चाहिए। मार्केटिंग गुरुज़ का मानना है कि जो इस तरीके की इंडस्ट्रीज़ या कंपनीज़ होती है, कम से कम छः साल के हार्ड वर्क के बाद ही उनको ओवरनाइट सक्सेस मिल पाता है। तो आज हम बात करेंगे इसी तरीके के फैक्ट्स के रिगार्डिंग, लाइक बिल गेट्स से लेकर मार्क जुकरबर्ग तक के लोगों के डेटा के बात बारे में। अगर हम बात करें बिल गेट्स की, तो बिल गेट्स ने माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना की थी 1975 में और छः साल के बाद गेट्स मैनेज कर सके आईबीएम के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट। आईबीएम यानी कि इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स, ये एक अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है। और फिर इसके भी पाँच सालों के बाद यानी कि 1986 में माइक्रोसॉफ्ट पब्लिक हुई। अगर हम बात करें एप्पल की, तो स्टीव जॉब्स को 10 साल लग गए बिलियनर बनने में। 1976 में इस्टेब्लिश करने के बाद कोई भी इसे नहीं जानता था। मैकिंटोश के एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के बाद, जिसमें लो कॉस्ट के कंप्यूटर्स के बारे में सोचा गया था कंज्यूमर्स के लिए, उसके बाद ये लोगों के नज़रों में आया 1984 में। और एटीज़ और नाइन्टीज़ के स्ट्रगल के बाद आज जो हम जानते हैं एप्पल को, वो हमारे सामने आया है। और अगर इसके बाद हम बात करें याहू की, तो इसके फाउंडर्स हैं Jerry Yang and David Filo. 1994 जनवरी में स्टैब्लिश किया था। 96 अप्रैल में याहू की जो पब्लिक ऑफरिंग थी पहली, तो उसमें 33.8 मिलियन डॉलर्स का हुआ था। अमेज़न और याहू दोनों ने ही एक बेंचमार्क सेट किया है इंडस्ट्री में ओवरनाइट सक्सेस का। तो इसके बाद अगर हम गूगल को देखें तो लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने गूगल पर 1996 में काम करना स्टार्ट किया। तीन साल के बाद यानी कि 1999 में बहुत कम लोगों तक ये पहुंचा, लेकिन अगले पाँच सालों में यानी कि 2004 में ये सभी लोगों तक पहुंच चुका था।
वो भी तेईस बिलियन के मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ। अब हम अगर देखें फेसबुक को, यानी मार्क जुकरबर्ग ने इसकी स्थापना की थी, अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर अपने सफ़र की शुरुआत की और शुरुआत में लॉस होने के बाद अपने नाम को चेंज करके फेसबुक रखने के बाद जाके इनको भी ओवरनाइट सक्सेस मिली। तो किसी भी कंपनी को स्टार्ट करने के बाद भी हार्डवर्क की ज़रूरत होती है और ये हार्डवर्क महीनों या सालों के बाद ही रंग दिखाता है। अगर हम बात करें हमारे ONPASSIVE की, तो अपने लॉन्च के फ़र्स्ट ईयर में थ्री बिलियन डॉलर जनरेट करेगा, लेकिन कम से कम ट्वेंटी फाइव बिलियन डॉलर ज़्यादा रियलिस्टिक है। जो अब हम करने जा रहे हैं वो भी हमारे सालों के हार्डवर्क की जो मेहनत है वो हमारे सामने आने वाला है। अभी जितने भी हमने कंपनीज़ का ज़िक्र किया तो आप सभी ने नोटिस किया होगा कि उसमें ये फाउंडर्स या सीईओ एक, दो, तीन या चार थे। उन्होंने अपने एफर्ट से सक्सेस हासिल किया और उन्हें टाइम भी लगा, तो उनका जो डेडिकेशन था दुनिया उसी के बाद वो दुनिया पर छाए। बट इसका जो प्रॉफिट है उन दो या चार लोगों तक ही पहुंचा, उन दो या चार लोगों को ही प्रॉफिट मिला। लेकिन अगर हम बात करें हमारे कंपनी ONPASSIVE की, तो यहाँ पर हम जानते हैं हमारे सीईओ जिन्हें 25 इयर्स का मार्केटिंग एक्सपीरियंस है, प्लस हमारे इंजीनियर्स, हमारे इंडियन इंजीनियर्स जो कि हमारे लिए प्राउड की बात है, दुनिया में हमारे जो इंडियन इंजीनियर्स हैं वो अपने टैलेंट और हार्ड वर्क के लिए जाने जाते हैं। तो हम खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि जो हमारे प्रोडक्ट्स होंगे वो किस लेवल पर होंगे। और इसके बाद हमारे ग्रेट लीडर्स जिन्होंने इसे कोने कोने तक पहुंचाया पूरे वर्ल्ड के, और आज जो है हम पूरे 14 लाख से ज़्यादा की फ़ौज बन चुके हैं। तो यहाँ पर जो इतनी बड़ी कम्युनिटी है, तो ऑब्वियस सी बात है इतनी बड़ी कम्युनिटी का एक साथ अगर एफर्ट लगेगा तो जो सक्सेस होगा वो बाकी सारी कंपनीज से उतने ही टाइम ज़्यादा रहने वाला है, और साथ ही टाइम भी कम लगेगा हमें सक्सेसफुल होने में। बस ज़रूरत है हमें पॉजिटिव रहने की, अपने कंपनी के मिशन और विज़न को समझने की, और कभी-कभी जो है हमें फैक्ट से सीखने की ज़रूरत है, ना कि इमेजिनेशन पर जाने की ज़रूरत है। हमें बस फेथ रखना है, और हम सभी को पता है कि 20 नवंबर से पहले जो है हम बिज़नेस करने के लिए यहाँ पर रेडी होने वाले हैं। तो अपने आप को जो है उन चीज़ों के लिए प्रिपेयर करके रखना है। प्रोसेस जो है अब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और फास्ट हो गया है। डेली कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें हमारे सामने आ रही है। हमारे सीईओ जो हैं वेबिनार्स कंडक्ट करके हमें अपडेट्स भी दे रहे हैं, और एक या दो सालों के बाद ही हम जितने भी फाउंडर्स हैं हम सभी को प्राउड फील होने वाला है कि हम यहाँ पर फाउंडर हैं, और हमें उस वक्त अपने इस डिसीज़न पर बहुत ज़्यादा जो है प्राउड फील होगा कि हमने दो या तीन या चार साल पहले बहुत ही अच्छा डिसीज़न लिया था अपने लाइफ का। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ फैक्चुअल चीज़ें जो मुझे लगा आप लोगों तक शेयर करनी चाहिए। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को हिट कर लें। Thank you so much. We are so in it to win it.